Hello guys, welcome to our vlog Meenu 21। और चलिए आज के vlog की शुरुआत भगवान की पूजा से करते हैं। मेरा ना बच्चों को मैंने ब्रेकफास्ट करा दिया है और हस्बैंड आज ऑफिस चले गए हैं, तो फिर मैं सोची कि सारा काम हो गया है तो अब नहा धो के पूजा कर लूँ, फिर उसके बाद मैं लंच की प्रिपरेशन करूँगी। क्योंकि जैसे ना पूजा वूजा कर लीजिए ना तो मन भी शांत हो जाता है। और अब ये सही भी बात है कि जैसे आप कितने भी लोनली फील करें, डिप्रेस्ड हो या फिर कैसा भी आपको मन में हो, अगर भगवान के पास आप थोड़ा सा भगवान का गीत गुनगुना लीजिए या पूजा कर लीजिए या मंदिर चले जाइए ना तो बहुत सुकून और शांति मिलती है। और मेरे संग भी ऐसा होता है। मैं तो अधिकतर जब खाना भी बनाती हूँ ना तो आजकल भगवान जी के गाने ही गाती रहती हूँ, तो अच्छा लगता है। और शुरू से हम लोगों ने यही सब देखा भी है कि मम्मी भी हर काम मेरी ना पूजा से ही शुरू करती थी, जैसे दिन की शुरुआत पूजा पाठ करती थी। कोई भी काम कितना भी अर्जेंट हो लेकिन पूजा करना नहीं। हमारे दोनों टाइम हम लोग ना शाम को भी बैठ के सब लोग फैमिली साथ में पूजा करते थे।
तो गाइज़ मेरा पूजा हो चुका है, अब मैं जा रही हूँ ना लंच की तैयारी करने के लिए, क्योंकि मेरे हस्बैंड ऑफिस गए हैं तो आते ही होंगे। तो चलिए आपको ले चलती हूँ किचन में।
तो गाइज़ मैं आ गई हूँ किचन में और संडे को थोड़ी मतलब बाल भी धुले हुए हैं ना तो बाल गीले हैं, तो गीले बाल अगर बांध लूँगी ना तो वो अजीब से हो जाते हैं, इसीलिए मैं टाल लपेटी ही हुई हूँ, क्योंकि किचन में वैसे भी बाल खुला काम नहीं करना चाहिए क्योंकि बाल गिर विर सकते हैं। इसलिए मैं सोची कि बाल टॉल में ही रहेंगे ना तो सूख भी जाएंगे और खाना बनाते समय बंधे भी रहेंगे। तो आज अभी नंदलाल काम भी कर रहे हैं तो उनके लिए सबसे पहले चाय मैंने रख दी है एक तरफ, और तब तक मैं पनीर फ्राई कर लेती हूँ। आज दोपहर में पनीर ही बनाना है तो इसीलिए पहले मैं फ्राई कर लेती हूँ और नंदलाल को चाय भी दे लेती हूँ। मैं अधिकतर देखती हूँ ना कि मतलब जैसे जो लोग काम ज़्यादा करते हैं उनको ना चाय ज़रूर चाहिए होती है, क्योंकि चाय से ना मतलब आप दिन भर कितना भी काम करते रहिए थोड़ी एनर्जी सी मिलती रहती है। इसीलिए मैं सोचती हूँ कि अगर जैसे जो कोई काम करता है ना तो उसको चाय टाइम टाइम पे देते रहिए ना तो वो लोगों को भी थोड़ा सा एनर्जेटिक फ़ील होता है। तो इसीलिए और अब मैं ये सब काम खाना वाना बना लूँगी ना तो फिर उसके बाद मैं बच्चों की कल की भी तैयारी करनी है, क्योंकि कल से तो स्कूल खुल रहे हैं तो फर्स्ट डे तो ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन लंच वगैरह तो ले ही जाना और यूनिफॉर्म सब निकाल के ना सब तैयारी भी करनी है। सुबह से ना गाइस मैं ना ठंडियों के जो मेरे शूज़ हैं, बेलीज़ वगैरह हैं ना, मैं उनको पोंछ पोंछ के रख रही थी, और गर्मियों के जो चप्पल हैं ना।
वो सब निकाल रही थी, क्योंकि ठंडियों में चप्पलें तो चलती नहीं हैं तो वो सब मैं कर रही थी तो इसीलिए थोड़ा साफ़ सफाई का काम होने लगा था। और फिर शू स्टैंड में भी ना बहुत ज़्यादा क्राउड हो जाता है, बहुत सब भर जाता है, इसीलिए सीज़न वाइज अगर कपड़े या शूज़ या कोई भी चीज़ अगर आप नहीं समेट के रखें ना तो इतनी तो स्पेस होती नहीं है, फिर बहुत चीज़ें भर जाती हैं और फिर टाइम पे ना कोई भी चीज़ अगर हम खोजते हैं तो वो मिलती नहीं है। तो इसीलिए मैं टाइम टाइम पे मेरी आदत है ना कि हर चीज़ ना सेग्रीगेट करती रहती हूँ और सॉर्ट करती रहती हूँ। जिसकी ज़रूरत नहीं है उसको अंदर रख देना और जिसकी ज़रूरत है जो बार बार यूज़ में आने वाला है उसको ऊपर रखना मेरी आदत हो गई। मैं किसी भी वार्डरोब हो, शू रैक हो या ड्रेसिंग टेबल हो, कुछ भी हो, मैं टाइम टाइम पे ऑर्गेनाइज़ करती रहती हूँ। और ऐसे ही सभी को करना चाहिए क्योंकि सभी के पास देखिए लिमिटेड स्पेस है और सामान ज़्यादा हो जाता है, तो इसीलिए मैं करती रहती हूँ। और बच्चों के भी अब ना गर्मियों में बच्चे भी बहुत ज़्यादा शूज़ तो पहनते नहीं हैं, खेलने जाते हैं तो अब तो घर ही में खेलते हैं, बाहर खेलते नहीं हैं क्योंकि कॉलोनी में ना सभी के बच्चे बड़े हो गए हैं, तो घर में तो ये लोग ऐसे स्लीपर पे ही खेल लेते हैं, बाहर खेलने जाते थे तो शूज़ पहनते थे। तो मैं बच्चों के भी शूज़ ना न्यूज़पेपर में रैप करके बांध दी हूँ।
तो गाइज़ अब हम लोगों का ना लंच वगैरह सब हो गया है, तो अभी मैं ना ड्रेसिंग के दो ड्रॉर हैं उनको थोड़े ऑर्गेनाइज करने जा रही हूँ, तो चलिए चलते हैं उसको ऑर्गेनाइज करते हैं।
तो देखिए गाइस, किसी भी चीज़ को ऑर्गेनाइज़ करने का सबसे बड़ा मंत्र है कि पहले उस जगह को पूरी तरह से आप खाली कर लीजिए। तो मैं भी वही कर रही हूँ कि पूरी चीज़ें ना खाली कर रही हूँ। और जैसा कि मैंने बताया था ना कि अब गर्मियों की चीज़ें बाहर निकलेंगी तो जितने वैसलीन या कोल्ड क्रीम वगैरह है ना वो सब मैं अब अंदर रख दूँगी, क्योंकि बहुत ज़्यादा अब ज़रूरत इनकी पड़ती नहीं है। कोल्ड क्रीम की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है क्योंकि मेरी ऑयली स्किन है, अगर मैं गर्मियों में लगा लूँगी ना कोई भी क्रीम तो बहुत ज़्यादा मेरे ना फिर दाने निकल आते हैं, इसीलिए वो सब मैं हटा रही हूँ और बस लाइट मॉइस्चराइज़र जो जेल बेस्ड है उन्हीं को बाहर रखूँगी। और थोड़ी साफ़ सफाई भी बहुत ज़्यादा, जब से मैं घर से आई हूँ ना सब बहुत ही क्लटर्ड हो गया एकदम, बहुत ज़्यादा भरा भरा सा लग रहा था। और बहुत सारी क्रीम ऐसे हैं जो ख़त्म हो गए हैं और फिर भी वो पड़ी हुई हैं, बस जैसे बेस में थोड़ा बहुत है तो उनको मैं अलग रख लूँगी कि पहले उन्हीं को यूज़ कर लूँ और फिर वो बॉटल जो है डिस्कार्ड कर दूँ। इससे स्पेस भी थोड़ी बढ़ जाएगी और जैसे बहुत भरा भरा देख के ना मुझे पता नहीं क्यों घबराहट सी होने लगती है। कहीं भी मैं चाहे घर हो या मैं सोचती हूँ कि जितना कम से कम सामान मुझे दिखता रहे, जितने की ज़रूरत है उतना ही मैं सामने रखूँ, क्योंकि फिर भरा भरा सा अजीब सा होने लगता है, लगता है कि कहीं जगह ही नहीं बची है। इसीलिए मेरी आदत है कि मैं हर जगह, ये देखिए इतना सारा कबाड़ा निकला है उसमें से, इसमें से ना मुझे सब चीज़ें छांटनी है। कितनी चीज़ें तो मैं यूज़ ही नहीं करती हूँ। और ये देखिए मेरे पास एक ज्वेलरी का बॉक्स था, इसमें मैं सारी अपनी घड़ियाँ रख दी, क्योंकि ये सब चीज़ें तो रोज़ की ही यूज़ की हैं। कहीं भी जाना रहता है तो चश्मा, घड़ियाँ ये सब लगानी रहती हैं, तो मैं उसी हिसाब से सब अरेंज कर रही हूँ। और इसमें भी मैं सोच रही हूँ ना कि जो बीबी या सीसी क्रीम है, मेकअप तो मैं ज़्यादा करती नहीं हूँ, बस लिपस्टिक और बीबी क्रीम ही लगाती हूँ, तो वो सब मैं एक जगह रख दूँगी तो सामने रहेगा ना तो हैंडी रहेगा। और ख़रीदने को तो मैं बहुत ज़्यादा शॉपिंग कर लेती थी पहले, मैं मतलब बालों की भी चीज़ें, एक्सेसरीज़ और कितनी, और करती मैं कुछ नहीं हूँ। तो अब मुझे धीरे धीरे ये समझ में आने लगा है ना कि जितने की ज़रूरत हो या जिसको हम यूज़ करते हैं ना वही चीज़ें ख़रीदनी हो। किसी भी चीज़ पे ना चाहे कितना भी ऑफ़र हो, कई बार क्या होता है हम लोग ऑफ़र के चक्कर में ख़रीद लेते हैं कि अरे इस पे बहुत ज़्यादा डिस्काउंट मिल रहा है, चलो ख़रीद लेते हैं, कभी ना कभी तो यूज़ कर ही लेंगे। लेकिन क्या होता है ना कि जब हम बिना यूज़ की चीज़ें ऑफ़र के चक्कर में ख़रीद लेते हैं ना, वो कितनी भी अच्छी हो वो यूज़ नहीं होती हैं और फिर वो पड़े पड़े ही ना एक्सपायर हो जाती हैं। तो मैं थोड़ी ना स्किन के मामले में बहुत कॉन्शियस हूँ, मैं कोई भी चीज़ ना स्किन पे लगाती नहीं हूँ, क्योंकि मेरी स्किन ना बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है और ऑयली है। तो मैं अगर कुछ भी ऐसा प्रोडक्ट लगा ली ना, मतलब बिना टेस्टिंग के या जो मैं नहीं जानती हूँ, तो फिर मेरा चेहरा तुरंत ख़राब हो जाता है, उस पर दाने निकल आते हैं, दाग पड़ जाता है। इसीलिए मैं बहुत ज़्यादा कॉन्शियस हूँ। और ये लिवॉन और क्या क्या मैं कितनी चीज़ें ख़रीद के रखी हूँ जो अब यूज़ भी नहीं करती हूँ। वैसे मेरी इस हैबिट में अब काफ़ी सुधार आ गया है। पहले तो मैं इतनी सारी लिपस्टिक्स रखती थी, eye shadow, mascara, eye liner, जो मैं कभी यूज़ नहीं करती थी। इवन शादियों में भी मैं नहीं यूज़ करती हूँ। तो अब मैं ना धीरे धीरे ये हैबिट में चेंज ला रही हूँ। तो अब तो आप मेरे पास देखेंगे बस बीबी क्रीम रहेगी और लिपस्टिक के वो भी एक दो शेड्स है। वो रेने की मेरे पास एक लिपस्टिक है जिसमें पांच शेड्स एक ही साथ है और एक दो और मैं लिपस्टिक के शेड्स रखी हूँ, बाकी तो मैं कुछ भी नहीं रखी हूँ। और काजल, मामा अर्थ का एक काजल है और आईब्रो पेंसिल ब्राउन शेड की और लिप लाइनर्स, और कुछ नहीं मेरे पास मेकअप का गाइज आपको मिलेगा। एक आई शेडो रखी हूँ फॉर स्पेशल ओकेजन, और अगर आपको आई शेडोज़ की ज़रूरत है तो आप लिपस्टिक से ही शेड्स क्रिएट कर सकते हैं। इसीलिए अब मैं फालतू पैसे इन सब में वेस्ट नहीं करती हूँ, क्योंकि शादियों में ना मतलब ट्वाइस और थ्राइस इन अ ईयर जाना रहता है। और जैसे हम लोग नॉर्मल छोटे मोटे गेट टुगेदर में जाते हैं तो मेकअप तो इतना करते नहीं हैं, और मैं उसमें बिलीव करती हूँ ना कि बहुत ज़्यादा मेकअप करना भी नहीं चाहिए। जो हमारी नेचुरल ब्यूटी है ना वही अच्छी लगती है। तो तो ये सब चीज़ें ना देखिए अपना अपना शौक़ है और अपना अपना सबका अपना अपना बिहेवियर है, किसको क्या पसंद आता है। मैं यहाँ पे ना बस अपने बारे में दोस्तों बता रही हूँ। अगर आपको मेकअप करना आता है और मेकअप का शौक़ है तो बहुत अच्छी बात है। मैं इसलिए भी नहीं कर रखती हूँ ना क्योंकि मुझे मेकअप का बहुत ज़्यादा आइडिया नहीं है। आई शेडो वगैरह मैं कितने भी वीडियोस देख लूँ ना मुझे वो आता नहीं है, ना ही मतलब जिसका देखिए आपको शौक़ नहीं होता है ना वो चीज़ें आपको आती भी नहीं है, इसीलिए मैं नहीं अब मेकअप का ये सब रखती हूँ। तो ये सब हाँ स्किन की केयर मैं ज़रूर करती हूँ कि चेहरा बिल्कुल सोने से पहले क्लीन रहे, ये सब चीज़ें मैं कर लेती हूँ। हाँ थोड़ा कभी चेहरे पे बेसन वेसन लगा लिया या चंदन पाउडर लगा लिया, ये सब मैं कर लेती हूँ, लेकिन मेकअप वगैरह ना मैं अवॉइड करती हूँ और मुझे बहुत ज़्यादा इसका नॉलेज भी <laughs> नहीं है। तो मैं इस तरह से सेग्रीगेट कर रही हूँ ना, जैसे कि स्किन केयर प्रोडक्ट्स एक जगह हो गए, जो मेरा सीरम है और एलोवेरा जेल है, गुलाब जल एक जगह मैंने देखिए इसमें ना मैंने सारा मेकअप का सामान, देखिए ये लिपस्टिक्स हैं, ये बीबीसीसी क्रीम, ये नेल पेंट्स हैं, और इधर ना मेरी घड़ियाँ वगैरह जो एक्सेसरीज़ हैं, और ये देखिए नीचे भी मैंने ना सब सेग्रीगेट कर दिया है।
तो गाइज़ अब मेरा ड्रेसिंग टेबल तो ऑर्गेनाइज हो गया, तो चलिए अब वीडियो को यहीं पे एंड कर देते हैं और मिलते हैं फिर नेक्स्ट ब्लॉग में इंटरेस्टिंग से। तब तक के लिए अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए हैं तो please subscribe कर दीजिएगा, और अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो एक लाइक ज़रूर कर दिया करिए। और हाँ, अगर कोई कमेंट्स है तो उसको बेहिचक आप लोग उस पर कमेंट करके मुझे बता सकते हैं, मैं उसे पूरी तरह से पूरा करने की कोशिश करूँगी। And thank you for watching, bye.